चलिए आए दोस्तों आज मैं आप कहता हूँगा वाट्साब का चार्ट होता है, उसको कैसे बेक अपक्प किया जाते हैं, अगर आपने सोच लिए कि आपका जूर मोइल है, तो आपके लिए ये वीडियो और आपको ये वीडियो को स्टार्ट लेकि आखितक देखना है आज मैं आपको तहूंगे के से आप अपनी वाट्सप चार्ट का बेक अप करेंगे चाहे आप कोन सब मोबाइल ले लिए उसके अंदर आपको डेट बाइट फोटो बाइफ आपको फोटो करना है ताक कि इस ते बीडियो फोटीक को देखले हिए शुडियो को फोट आजा को फ़लो करने वाट सम hai तो उस को पीजए को वियॡियो पसंद आजाये तो और नीचा स्टार ऑला ओप्शन प्प्सिंदा शींद आपको नजर आएगा तो उस स्टार वाल नेवर मिसन अपडेट। और यहां से आपको Gmail होता है वो आपको सब्सक्राइब कर लिया, और उस Gmail पर हम क्या करेंगे, सबकर सब यहां पर करेंगे तो देखिए हमने Gmail से लेट कर लिया आप यह जो हमारी चाट थी यह बेक आप होँगी यहाप देखिए आप यहाप आपको और एक एक option नजरा आगा यहाप आपको तो आपको यहापः कुछ भी नहीं करना है बैक आपको एक बार लगा दिये तो आपको थोड़ा सा इंतजार करना है आप देखेंगे यह हमारा नेटवर्क लेगा तो अब यह आपको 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 जो नेट होता है यह अन कर देना है नेट ओन हो चुका भी हमारे गूगल डुराइव वह पर सबकूर डाटा भी हमारा बेक अप हो रहा है तो थोड़ा सा इंतजार करना है आपको तौशा टाइम भी लग सकता है जितना ज़्यादा आपका डाटा रहेंगा उतना ज्यादा आपको यह पर टैम लग सकता है अगर आप मोबाल को रिसेट करना चाहते तो यह आ आपको उस्यारी है आपको सबसे पहले कर लेना है तो हमारी में आन्टें वाइफ़ ले लिया है और हमारे पस सेवन जी का डाटा है हमारे पास यह सब डाटा हम क्या कर रहे I उपते होंडी हो जाएगा और यहां से हमारा नीमेल बेने हमारे जो डाटा यहाँ पर backup हो जाएंगा इस तरह से आपको आपका जो WhatsApp को जो चार्ट है इसे backup कर लेना है और इसे save कर लेना है यह process हो गई तो यह process हो नहीं होगा जब आप भी नए mobile में अपना WhatsApp open करना ही जाएंगे तो सबसे पहरे आपको आपको mobile नमर डाल देना है mobile नमर डालने के बाद वहाँ पर आपको एक option मिलेगा backup डाटा तो वहाँ पर आपको backup डाटा select करना है कब यह जब आप दूसरे mobile में जब WhatsApp open करना ही जाएंगे तब तो वहाँ पर आपको आपका जो email होता है जो आपने backup करने से पहले जो email लिया था वो email आपको वहाँ पर ले लेना है तो देखिए जैसे के आपने देखा मैंने आपको backup लेना सिखाया अब हम यहाँ पर क्या करें नए mobile में इसे इंस्टाल कर रहे तो अब नए mobile के अंदर हमारे पुराना चैट था अब यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगी तो आब यहाँ पर हमने क्या किया सब कुछ कर लिए आ आपको एक option नजर रहेंगा जब भी आप नए mobile में install कर लेंगे तो आपको आपको आपर एक option नजर आएंगा back up तो back up करते समय आपको वह email लेना है जो email आपने back up करते समय लिया था जैसे हमने फिटले मुबाइल में बैक अप के लिए इमेल लिया तो वही इमेल हम क्या करेंगे नए डिवाइज में इसे एड़ करेंगे जैसे में आप पर नए नए मुबाइल में वह इमेल एड़ करेंगे और बैक अप को ले लेंगे तो हमारे जो पुरा सबका चार्ज बैक अप कर सकते उम्मिद करतों दोस्तों आप समझ चुके होंगी किस तर्ट